हेलो बच्चों बच्चों इस वीडियो में डिटर्मिनेंट्स के JEE mains प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। जैसे बच्चों आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि ये आपका क्वेश्चन 2019 का पूछा हुआ है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन हमारा डिटर्मिनेंट का है। क्वेश्चन ये है, the sum of the real roots of the equation. ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है और इस इक्वेशन का हमें बताना है रियल रूट्स का सम क्या होगा, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके चेक करेंगे कि ये, ये किसमें आ रहा है, क्वाड्रेटिक में है कि क्यूबिक में है या बाई क्वाड्रेटिक में है, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसका हम सॉल्यूशन। तो ये आपका दिया है डिटर्मिनेंट, तो ये एक्स से minus six minus one two minus three x, x minus three minus three two x और ये एक्स प्लस टू है इक्वल टू जीरो। अब डिटर्मिनेंट को इसको हमें सॉल्व करना है, मतलब एक्सपेंड करना है, तो हम किसी भी रो या किसी भी कॉलम से एक्सपेंड कर सकते हैं। तो हम आर वन के अलोंग एक्सपेंड करते हैं। क्या करते हैं, आर वन के अलोंग एक्सपेंड करते हैं। तो एक्सपेंडिंग अलोंग आर वन, तो आर वन के अलोंग एक्सपेंड करते हैं तो कितना आ जाएगा ये एक्स, और ये देखो ये माइनस थ्री एक्स और ये एक्स प्लस टू, तो मल्टीप्लाई करो तो कितना आया ये, तो ये minus minus three x square minus six x, फिर माइनस इसको इससे करेंगे तो minus two x x minus three, तो इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं। तो ये हो जाएगा कितने, इससे करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर और इससे करेंगे तो प्लस सिक्स एक्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर अब प्लस सिक्स एक्स, फिर माइनस अब माइनस सिक्स, तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। आगे देखिए अब ये टू को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, तो ये हो जाएगा टू एक्स अब प्लस फोर, ठीक है, और माइनस थ्री को इससे मल्टीप्लाई करते कितना आएगा, तो ये हो जाएगा, तो हम ऑलरेडी माइनस लगा देते हैं और फिर माइनस से हमें तो माइनस माइनस प्लस आ जाएगा ये, तो ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स और हमारा हो जाएगा कितना, तो माइनस नाइन, फिर माइनस वन, अब ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स और माइनस माइनस प्लस और फिर माइनस तो लगता ही है, तो minus nine x equal to zero. चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं, ये और ये कैंसिल हो गया, ये हो गया माइनस फाइव एक्स क्यूब, ये हो गया प्लस सिक्स, यहाँ पर हो जाएगा हमारा फाइव एक्स और माइनस फाइव, ये हमारा माइनस फाइव एक्स, फिर यहाँ पर ठीक है ना, क्योंकि ये माइनस है ये प्लस हो जाएगा, तो हमारा ये कितना आ जाए, यहाँ पर लिख सकते हो minus five x plus sorry minus four x plus nine, तो ये हमारा कितना आ गया प्लस फाइव एक्स।
equal to zero. तो देखो माइनस फाइव एक्स क्यूब और ये हमारा हो जाएगा कितना, तो ये हमारा आ जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टी एक्स minus thirty plus five x equal to zero. अब minus five x cube plus thirty five x minus thirty equal to zero. Minus five common लिए, x cube minus seven x plus six equal to zero. हमारा कितना आ गया, x cube minus seven x plus six equal to zero. ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आ गया। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सम ऑफ ए रूट्स क्या होता है अभी देखो बताते हैं। अगर हमारा कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसे a x plus b x b x square plus c x plus d equal to zero है, तो इसके तीन रूट्स अगर होते हैं अल्फ़ा बीटा और गामा, तो सम ऑफ ए रूट्स क्या हो जाएंगे इसके, मतलब alpha plus beta plus gamma होता है माइनस बी अपॉन ए। तो इसके कितने हो जाएंगे यहाँ पर इसके लिए, तो इसके alpha plus beta plus gamma कितना हो जाएगा माइनस बी अपॉन ए। अब इसमें बी टर्म तो है ही नहीं, क्योंकि ये बी हमारा क्या होता है एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट तो है ही नहीं, तो ये तो जीरो हो गया और ये वन, तो कितना आ गया जीरो। तो इसका answer sum of a real roots, sum of real roots कितना हो गया जीरो। तीन इसके रूट्स होंगे और तीनों रूट्स का सम कितना आ गया जीरो। किससे, हम यहाँ से निकाल लें क्योंकि ये क्यूबिक इक्वेशन है। तो इसका आंसर कितना होगा बच्चों जीरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं अब। अब ये देखिए बच्चों, ये आपका क्वेश्चन है 2015 का पूछा हुआ है। चलिए क्वेश्चन ये है कि इफ़ हमारा एक डिटर्मिनेंट में इक्वेशन फॉर्म दिया हुआ है, ये डिटर्मिनेंट इसके बराबर है, तो हमें ए निकालना है। ए यहाँ पर दिया हुआ है, अब ये एक्स भी है यहाँ पर अननोन वैल्यू। कभी भी इस तरह के क्वेश्चन हमें सॉल्व करना हो, ठीक है, ए निकालना हो और इसमें एक्स वाई ऐसे वेरिएबल फॉर दिया हो, एक्स दिया हुआ है, तो ऐसा करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, एक्स का हम कुछ वैल्यू लेट कर लेते हैं। एक्स का कुछ भी वैल्यू ले लो, एक्स बराबर जीरो भी ले सकते हो, एक्स बराबर माइनस वन भी ले सकते हो। अब एक्स बराबर जीरो इसलिए नहीं ले सकते हैं कि एक्स बराबर जीरो रखोगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो फिर एक की वैल्यू नहीं निकलेगी, मतलब जीरो नहीं ले सकते हैं। माइनस वन रखो, एक्स बराबर वन रखो, एक्स बराबर टू रखो, जो भी वैल्यू रखो। अब वो वैल्यू रखेंगे कि क्या होगा कि जिससे इसको सॉल्व करना आसान हो, ठीक है, हमें मिनिमम कैलकुलेशन करना पड़े। तो देखो अब इस क्वेश्चन को करते हैं। ये हमें दिया हुआ क्या, x square plus x, x plus one, x minus two, two x square plus three x minus one, three x, three x minus three, x square plus two x plus three, two x minus one और टू एक्स माइनस वन, ये बराबर है एक्स माइनस टू का। तो क्या करते हैं हम, एक्स बराबर जीरो तो पुट नहीं करेंगे क्योंकि ये तो जीरो हो जाएगा। ऐसा करते हैं कि एक्स बराबर हम पुट कर लेते हैं, पुट कर लेते हैं एक्स बराबर माइनस वन। माइनस वन करेंगे तो आसानी होगा क्योंकि ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, बहुत टर्म जीरो हो जाएगा और बहुत सारा टर्म जो है छोटा आएगा। अगर एक्स बराबर वन रखेंगे तो इससे भी सॉल्व होगा, लेकिन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो हम वो वैल्यू रखेंगे जिससे आसानी हो सॉल्व करने में। तो x equal to minus one रख लिए तो ये कितना आ गया, अब देखो माइनस वन रखे तो कितना आ जाएगा, ये माइनस हो जाएगा प्लस, तो मतलब ये जीरो, ये भी जीरो, ये माइनस वन तो ये माइनस थ्री हो गया। ठीक है, आगे देखिए इसमें रखते हैं तो ये माइनस थ्री और ये हमारे कितना हो जाएगा टू, तो ये कितना आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि टू एक्स स्क्वायर है यहाँ पर ये, तो ये हमारा कितना आ जाएगा माइनस टू, ठीक है ना, क्योंकि ये माइनस माइनस ये माइनस फोर और ये टू, तो माइनस टू हो जाएगा, ये माइनस थ्री हो जाएगा, यहाँ पर रखेंगे तो ये माइनस सिक्स हो जाएगा। ठीक है, अगर माइनस वन रखते हैं तो x equal to minus one रखे तो माइनस थ्री माइनस थ्री, तो एक्स बराबर माइनस, तो ये हमारा हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें हम रखते हैं तो कितना आ जाएगा, ये हमारा हो जाएगा माइनस टू और ये हमारा वन, तो ये हमारा हो जाएगा टू, ये कितना हो जाएगा, ये हमारा माइनस थ्री और ये हमारा माइनस थ्री। ओके, तो अब ये आ गया और इधर भी रखेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ए माइनस ट्वेल्व। चलिए अब इसको हम सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो देखो ये दो टर्म जीरो आ गया, तो आर वन ये डिटर्मिनेंट है। अब आर वन के अलोंग सॉल्व करेंगे तो ये इस ये हो जाएगा तो जीरो, ये भी जीरो है तो बस ये बचेगा, तो ये जीरो हो गया, जीरो हो गया, माइनस थ्री, ये हो जाएगा सिक्स और अब प्लस ये भी सिक्स हो गया, माइनस ए माइनस ट्वेल्व, तो हो जाएगा कितना, ये minus three into twelve minus a minus twelve.
तो इसको ए को इधर ला दिए और ये प्लस में हो जाएगा तो ये छत्तीस माइनस ट्वेल्व तो कितना हो गया ट्वेंटी फोर। तो ए बराबर कितना आया? ट्वेंटी फोर आ गया। तो इसका आंसर कितना होगा? Twenty four. Okay बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब ये देखो बच्चों 2021 का पूछा हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट से रिलेटेड है, लेकिन ये क्वेश्चन मैट्रिक्स का दिख रहा है लेकिन है डिटर्मिनेंट का, ठीक है। तो क्वेश्चन है क्या कि लेट ए, ए आपका मैट्रिक्स है थ्री बाई थ्री ऑर्डर का, where X Y Z are real number such that X plus Y plus Z greater than zero, मतलब तीनों का सम जो है पॉजिटिव है, जीरो से बड़ा है, and X into Y into Z equal to two है, A square equal to identity matrix of order three है, then value of X cube plus Y cube plus Z cube हमें निकालना है। तो चलिए अब ये जो क्वेश्चन जो बोल रहा है हम समझ लिए कि हमें क्या दिया हुआ है, एक मैट्रिक्स ए दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर मैट्रिक्स ए का स्क्वायर आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिया हुआ है और हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। अब ये देखो कि हमारा समझो यहाँ पर सॉल्यूशन में कि ये मैट्रिक्स ए का स्क्वायर हमारा आइडेंटिटी मैट्रिक्स दिया हुआ है, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, आई मतलब वन नहीं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। और आइडेंटिटी अगर मैट्रिक्स है, चाहे वन ऑर्डर का या टू ऑर्डर का, किसी भी ऑर्डर का हो, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है वो कितना होता है, वन के बराबर होता है। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का अगर डिटर्मिनेंट निकालोगे तो वो वन आएगा। इसका मतलब कि अगर हम क्या करें, इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालेंगे, दोनों डिटर्मिनेंट यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, डिटर्मिनेंट। दोनों साइड अगर हम डिटर्मिनेंट यूज करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, वन। मतलब इसका अगर हम ऐसे डिटर्मिनेंट करें ऐसे, तो देखो तो ये कितना आ जाएगा, वन। अब देखो हम ऐसे लिख सकते हैं, ये वन, ये डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज है कि अगर मान लो कि ये एन का डिटर्मिनेंट निकालो या डिटर्मिनेंट के पावर एन करो, बात सेम है, तो यहाँ वन। अब इससे हम क्या करेंगे, सॉल्व करके हम ये वैल्यू निकाल सकते हैं आसानी से। चलिए ये हमारा ऐसे ले लिए कि हमारा आ गया। अब मैट्रिक्स ए दिया हुआ है, उसका डिटर्मिनेंट लिख लेते हैं। तो मैं डिटर्मिनेंट कितना हो जाएगा, ये देखो, ये X Y Z Y Z X Z X Y. चलिए इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना होगा, एक्सपेंड करते हैं, ये एक्स हो गया और ये ये Z Y minus X square minus Y Y square minus Z x और प्लस जेड तो हो जाएगा वाई एक्स, सॉरी ये हो गया, हाँ ठीक है, ये तो y x minus z square, ठीक। तो ये हो जाएगा x y z minus x cube minus y cube plus x y z plus x y z minus z cube. आ गया हमारा थ्री एक्स वाई जेड, ये हो गया minus x cube minus y cube minus z cube, ये आ गया हमें। देखो ये तो आ गया हमें टर्म। चलिए अब करते हैं हमें यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट से, फ्रॉम इक्वेशन वन क्या दिया है, ये डिटर्मिनेंट का स्क्वायर बराबर वन। अभी इसका हमें स्क्वायर, इसका स्क्वायर कर लेते हैं। देखो three x y z minus x cube minus y cube minus z cube बराबर इसका स्क्वायर वन, इस स्क्वायर को इधर ले जाओ तो रूट में तो वन ही आ जाएगा, ठीक है, या उसको स्क्वायर कर सकते हो, मतलब three x y z minus x cube minus y cube minus z cube कितना आ गया, वन के बराबर। वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा, तो इसका मतलब ये इसको इधर ले जाओगे तो रूट वन भी कितना हो गया, वन ही आ गया, तो ये वन ही आ गया। अगर ये रूट वन हुआ तो वन ही आ गया। अब देखो हमें वैल्यू निकालनी है इसकी। देखो three x y z minus common लिए x cube plus y cube plus z cube equal to one. अब देखिए इसको इधर कर दो, इसको इधर कर दो, ठीक है, ठीक है। अब तो कितना आ गया, तो ये हमारा देखते हैं कि कितना आ रहा है। अच्छा एक मिनट और यहाँ पर देखो, यहाँ पर ध्यान देने वाला बात है कि ये हमारा क्या है स्क्वायर, इधर ले जाओगे तो रूट में आएगा, तो रूट में आएगा तो प्लस माइनस दोनों में हो सकता है। क्या हो सकता है हमारा, ये प्लस में भी हो सकता है और माइनस में भी हो सकता है, प्लस माइनस दोनों में भी होगा। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान वहाँ पर छोड़ दिए, इसको करते हैं। देखो three x y z minus x cube minus y cube minus z cube बराबर हमारा under root one plus minus में, मतलब यहाँ प्लस माइनस वन दोनों आ गया।
प्लस माइनस वन दोनों आ गया। अब प्लस माइनस वन आ गया मतलब three x y z minus x cube minus y cube minus z cube one हो सकता है और three x y z minus x cube minus y cube minus z cube minus one है। क्वेश्चन में कुछ दिया हुआ है, क्वेश्चन में देखो क्या दिया हुआ है कि x plus y plus z greater than zero है, x plus y plus z greater than zero है, ठीक है, मतलब वो वैल्यू हमारा जीरो से बड़ा है, मतलब हमारा क्या होगा कि ये टर्म ना हो गए, ये अगर हम माइनस कॉमन लेते हैं तो ये निगेटिव आ जाएगा, मतलब अगर ये देखो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि x plus y plus z greater than zero है तो ये करेगा। चलो यहाँ से अगर हम माइनस कॉमन लोगे तो कितना आएगा, देखो x cube y cube plus z cube minus three x y z और ये माइनस वन, और इसको करेंगे तो कितना आ जाएगा x cube plus y cube plus z, minus minus common ले लिए, minus three x y z और ये माइनस वन, तो ये minus minus cancel, minus minus cancel, तो ये आया। और यहाँ पर हमने माइनस लिया तो ये माइनस को इधर भेज दिए तो ये आ गया माइनस। अब चूंकि यहाँ पर देखो x plus y plus z अगर जीरो के बड़ा है तो ये वैल्यू होगा, इसको हम ये नहीं होगा, इसलिए हमारा x cube plus y cube plus z cube minus three y z बराबर वन होगा। ये वाला नहीं होगा, क्यों? क्योंकि x plus y plus z हमारा जीरो से बड़ा है, ओके, जीरो से बड़ा है, तो इसका इसको माइनस करेंगे तो ये निगेटिव कभी नहीं आ सकता है, तो ये नहीं होगा, ये वाला होगा। क्यों? क्योंकि x plus y plus z greater than zero है। ओके, चलिए यहाँ समझ लिए हम। अब चलिए हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ से x cube plus y cube plus z cube बराबर one plus three x y z, ये one plus three into x plus y plus sorry x into y into z की वैल्यू दी हुई है। देखो x into y into z की वैल्यू कितनी दी है, टू दी हुई है, तो यहाँ पर हम रख दिए टू, ये वन प्लस सिक्स हो गया आपका सेवन। तो इसका आंसर, इसका आंसर कितना आ गया सेवन। तो x cube plus y cube plus z cube बराबर कितना आ गया सेवन। यही हमारा आंसर हो गया। तो इसका आंसर हो गया बच्चों सेवन। ओके।
अब ये देखो बच्चों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि 2021 में पूछा हुआ है, ये हमारा 2021 में पूछा हुआ है। क्वेश्चन है कि if one log ten four power x minus two and log ten four power x plus eighteen upon five are in A P, माने arithmetic progression for a real x then value of determinant. ये डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालनी है। तो इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू तभी निकालेंगे जब हमें एक्स की वैल्यू निकलेगी, और एक्स की वैल्यू कैसे निकालेंगे, यहाँ से निकालेंगे। और ये तीन टर्म दिया है, एक वन दिया और ये और ये लॉग में, ये तीनों क्या है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में एपी में। अब यहाँ पर बताओ, जैसे मान लो कि ए बी सी अगर एपी में होता है, इसका मतलब क्या, अगर ये तीन टर्म हमारा एपी में हो, इसका मतलब क्या, इसके बीच का कॉमन डिफरेंस क्या हो, सेम होगा, मतलब b minus a equal to c minus b. तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two b equal to a plus c. अब इस कॉन्सेप्ट का हम यूज़ करेंगे। यहाँ पर ये तीन टर्म वन और ये और ये तीनों ए पी में है, तो ये तुम्हारा ए हो गया, ये तुम्हारा बी हो गया, ये तुम्हारा सी हो गया, तो तीनों ए पी में है। क्या है जी, ए पी में है। इसका मतलब यहाँ पर one log ten four x minus two और log ten four x plus eighteen upon five किस में है जी, ए पी में, ये सेम। तो ये हो जाएगा, इसका मतलब ये दिया हुआ ए पी में, तो इसका मतलब two log ten four x minus two बराबर हो जाएगा कितना, ये one plus log ten four x plus eighteen upon five. इसको हम लॉग के फॉर्म में लिख लेंगे तो स्क्वायर में आ जाएगा, ये देखो फोर एक्स माइनस टू का स्क्वायर, वन को लॉग के फॉर्म में लिख लेंगे तो लॉग टेन और ये बेस टेन भी हो जाएगा, प्लस लॉग इसका बेस टेन है, ये four x plus eighteen upon five. चलिए ये प्लस में है तो लॉग मल्टीप्लाई हो जाएगा log a plus log b वाला फॉर्म पर, तो ये हो जाएगा log ten into four to power x plus eighteen upon five base ten. दोनों और लॉग आ गया बेस सेम, तो ये बराबर हो जाएगा, ये लिख सकते हैं इसका।
तो पहले अब हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो हम लेट कर लिए क्या, four to power x equal to t, तो कितना हो जाएगा टी माइनस टू का square ten t plus eighteen upon five. ये हमारा t square minus four t plus four, ये टेन टी मल्टीप्लाई करोगे कि कितना हो जाएगा ten into eighteen upon five, ये टू तो एट थर्टी सिक्स आ जाएगा। थोड़ा सॉल्व करते हैं, इसको इधर लाएंगे तो टी स्क्वायर इधर आएगा तो नीगेटिव, तो माइनस फोर्टीन टी, ये भी नीगेटिव हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus thirty two equal to zero. अब स्प्लिट करते हैं तो टी स्क्वायर माइनस सोलह टी अब प्लस टू टी कॉमन लिए t minus sixteen plus two, तो यहाँ से हो गया t minus sixteen t plus two equal to zero. T की वैल्यू रख दो फोर टू पावर एक्स, चाहे ऐसे रखते हैं t minus sixteen equal to zero और t plus two equal to zero, तो टी इक्वल टू सिक्सटीन और t equal to minus two. T बराबर कितना है फोर पावर एक्स और ये sixteen, four power x minus two, तो ये फोर टू पावर एक्स तो ये तो हो ही नहीं सकता है, निगेटिव में तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ये होगा। तो एक्स बराबर कितना आया टू, एक्स की वैल्यू मिन की निकल गई। अब एक्स की वैल्यू निकल गई तो हम इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ये दिया हुआ है तो हम लिख लेते हैं। चलिए अब डिटर्मिनेंट का वैल्यू हम लिख, अब हम वो वैल्यू निकाल लेते हैं। तो हमारा दिया हुआ कितना ये है, तो ये two x minus one upon two है, ये हमारा two x minus one upon two, फिर एक्स माइनस वन, ये एक्स स्क्वायर और ये कितना है वन जीरो एक्स। यहाँ पर देखो वन जीरो एक्स और एक्स वन ये जीरो है। अब एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू वन अपॉन टू है, रख देते हैं वैल्यू, तो ये हो जाएगा two, two minus one upon two, two minus one, two का square one zero two, two one zero. तो इसको सॉल्व करने पर, इसको सॉल्व करने पर ये कितना आ जाएगा, ये हमारा हो जाएगा कितना, दो दो चार माइनस वन, ये हो जाएगा हमारा थ्री, ये वन, ये four, one zero two, two one zero. चलिए अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, यही हमारा आंसर होगा। तो three zero minus two minus one zero minus four, अब प्लस फोर और वन माइनस ज़ीरो, ये हमारा आया minus six plus four plus four, minus six plus eight कितना आ गया टू। इसका आंसर होगा टू बच्चों। कितना आया इसका आंसर टू। ओके।